हर प्रेग्नेंट महिला चाहती है कि उसका होने वाला बच्चा गोरा और सुंदर हो और उसके लिए वो हर नुस्खा आजमाती है जो उन्हें बताया जाता है, जिससे कि उनका होने वाला बच्चा गोरा पैदा हो। तो आज की इस वीडियो में मैं प्रीति यादव आपको बताऊंगी कि gora bacha कैसे होता है, आप क्या कर सकती हैं जिससे कि आपका होने वाला बच्चा गोरा पैदा हो। तो आप हमारी आज की इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। चलिए हम सबसे पहले बात करते हैं कि बच्चा गोरा कैसे होता है। किसी भी इंसान के गोरे होने के पीछे सबसे जो बड़ा कारण होता है वो होता है मेलेनिन, और यही हार्मोन ये तय करता है कि आपकी स्किन का रंग कैसा होगा। जिसके अंदर मेलेनिन ज़्यादा बनता है उसका रंग डार्क रहता है, वहीं जिसके अंदर मेलेनिन कम बनता है उसका रंग लाइट रहता है। अब हो सकता है कि आपके दिमाग में ये सवाल आए कि अगर ये सब मेलेनिन नाम के हार्मोन पर ही डिपेंड करता है तो इन नुस्खों का क्या फ़ायदा। तो फ्रेंड्स, शरीर के अंदर मेलेनिन का लेवल जीन्स के जरिए डिसाइड होता है, लेकिन हाल ही में की गई स्टडी में ये भी पता चलता है कि मेलेनिन का लेवल जीन्स के साथ-साथ आसपास के कई और फैक्टर्स पर भी डिपेंड करता है। चलिए बात करते हैं, अगर आप अपने बेबी की स्किन को गोरा रखना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना चाहिए। सबसे पहली चीज़ ये है कि प्रेगनेंसी के दौरान आप कैसे रहती हैं, क्या खाती हैं, इन सभी चीज़ों का असर आपके होने वाले बच्चे पर पड़ेगा। तो अगर आप एक gora bacha चाहती हैं उसके लिए आपको कुछ बातों का खास ध्यान रखना होगा, जैसे कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना है ताकि आपकी बॉडी में पानी की कमी ना हो और आपके बच्चे की बॉडी से टॉक्सिन बाहर निकल सके। इसके अलावा बैलेंस डाइट जरूर लें। कोशिश करें कि आप जो भी खा रहे हैं उसमें vitamin C, vitamin E, zinc और सेलेनियम की अच्छी मात्रा हो, क्योंकि इनके अंदर एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज होती है जो कि बच्चे को स्किन डैमेज से बचाती है। इसके अलावा जंक फूड को बिल्कुल अवॉइड करें, क्योंकि जंक फूड के अंदर शुगर और अनहेल्दी फैट्स होते हैं जो कि बच्चे की स्किन को डैमेज कर सकते हैं। इसकी बजाय आप फ्रूट, वेजिटेबल या प्रोटीन लें। और हाँ, एक बात का खास ध्यान जरूर रखें कि अगर आपकी प्रेगनेंसी में कोई भी कॉम्प्लिकेशन नहीं है तो प्रेगनेंसी के दौरान आप रेगुलरली एक्सरसाइज करती रहें। आइए अब बात करते हैं कि आपको प्रेगनेंसी के दौरान कौन सी चीज़ें खानी चाहिए जिससे कि आपके होने वाले बच्चे का कलर गोरा हो। तो इसमें सबसे पहली चीज़ होती है गाजर। गाजर के अंदर बीटा कैरोटीन होता है जो कि बॉडी में जाकर विटामिन ए बन जाता है, जिसकी वजह से हेल्दी स्किन तो होती ही है, साथ में इम्यूनिटी भी इम्प्रूव होती है। दूसरा, आपको पालक जरूर खाना है। पालक के अंदर आयरन और फॉलेट भरपूर मात्रा में होता है जो आपके बच्चे की ग्रोथ में हेल्प करता है, साथ ही आपके बेबी की स्किन सेल को भी डेवलप करता है। तीसरा, आपको केसर का इस्तेमाल करना है। केसर का इस्तेमाल बहुत लंबे समय से स्किन ब्राइटनिंग के तौर पर किया जाता है और ये आपकी प्रेगनेंसी के लिए अच्छा भी होता है। तो इसके लिए आप एक ग्लास दूध में केसर की एक दो कली को डालकर पिए, जिससे आपके बच्चे के अंदर नेचुरली ग्लो आ जाएगा।
चौथा, आपको बादाम ज़रूर खाना है। बादाम के अंदर विटामिन ई होता है जो कि आपके होने वाले बच्चे की ग्रोथ और उसकी हेल्थ, उसकी स्किन को इम्प्रूव करता है, साथ ही आपको हाइड्रेट रखने में भी हेल्प करता है। तो अब अगर मैं इन सब चीज़ों को शॉर्ट में बोलूँ तो आपको प्रेगनेंसी के दौरान हर रोज़ कम से कम आठ से दस ग्लास पानी पीना है। डाइट में आपको विटामिन ई, विटामिन सी को ज़रूर शामिल करना है। जंक फ़ूड को बिल्कुल अवॉइड करना है, रेगुलरली एक्सरसाइज करते रहना है। इसके अलावा खाने में पालक, गाजर, केसर और बादाम इन्हें ज़रूर लेना है। इससे आपके होने वाले बच्चे का कलर फेयर होने में आपको हेल्प मिलेगी। मैं उम्मीद करती हूँ कि आज की मेरी ये वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी और आपको पता चल गया होगा कि बेबी का रंग फेयर क्यों होता है, इसके लिए आप क्या कर सकती हैं। अब अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इसके अलावा अगर आपके पास कोई भी सवाल है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। हम वीडियो में आए हुए सभी सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। इसके अलावा अगर आपको ये जानना है कि प्रेगनेंसी के नौवें महीने में लेबर पेन के लक्षण कौन-कौन से होते हैं, तो आप स्क्रीन पर आ रही हमारी इससे रिलेटेड वीडियोस को ज़रूर देखें। चलिए अब मैं आपसे विदा लेती हूँ। अब मैं मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।